सो हे गाइस, आज हम देखने वाले हैं इस चैप्टर के Part 2 को, जिसमें हमें मारिया शारापोवा के बारे में बताया गया है। हमने अपनी पिछली वीडियो में संतोष यादव के बारे में जाना था, तो अगर आपने उनका वीडियो नहीं देखा है तो उसका जो लिंक है आपको वीडियो का वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जा करके पहले वहाँ से वो देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग मारिया शारापोवा के बारे में जानेंगे। इनके बारे में बताया गया है कि यह एक रशियन गर्ल है, मीन्स ये रशिया से बिलोंग करती हैं और इन्होंने सिर्फ 18 साल की उम्र में जो है वुमेन्स टेनिस में जो है सबसे पहला स्थान प्राप्त किया था। मतलब वर्ल्ड में जो है ये नंबर 1 टेनिस प्लेयर बनी थी वुमेन्स में। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि मारिया शारापोवा जो है उनमें कुछ ऐसी बात है जो सभी को आकर्षित करती है। अब ये ऐसा नहीं है कि उनके स्माइल या फिर उनके जो है अट्रैक्टिव क्लॉथ्स की वजह से हो, बल्कि ये जो कुछ बात थी जो सभी को आकर्षित करती थी यह उभर कर आई, यह बाहर आई जब मंडे 22 अगस्त 2005 में मारिया शारापोवा वर्ल्ड की नंबर 1 वुमेन्स टेनिस प्लेयर बनी। मतलब कि उस वक्त जो है वह वुमेन्स टेनिस में सबसे नंबर 1 पर थी और यह जो है मुकाम पाने में उन्हें कुछ ज़्यादा वक्त नहीं लगा, बल्कि उन्होंने जो है टीन एज में, मतलब 18 साल की उम्र में ही जो है उन्होंने यह मुकाम पाया था। और अगर देखा जाए प्रोफेशनली तो जब ये बचपन से ही वैसे प्रैक्टिस करती थी, बट जब ये प्रोफेशनली खेल में उतरी, मतलब जब इन्होंने खेलना शुरू किया लाइक टूर्नामेंट्स वगैरह, तब उसके बाद से उन्हें 4 साल लगे इस मुकाम पर पहुंचने पे। और जैसा कि हम जानते हैं कि इस दुनिया में कंपटीशन हर फील्ड में भरा पड़ा है, चाहे वो खेल का हो या फिर पढ़ाई का। तो इससे आप एक चीज़ तो समझ सकते हैं कि जब इन्होंने इतनी कम उम्र में इतनी बड़ी उपलब्धि को पाया था, इसका मतलब कि इन्होंने जो है बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क किया होगा और साथ में बहुत सारे चीज़ों के सेक्रीफाइस भी इन्होंने की होंगी। तो यहाँ पे यही बताया जा रहा है कि जब ये 9 साल की थी तो जिस उम्र में बहुत ही ऐसे कम बच्चे होते हैं जो कि सेक्रीफाइस कर पाते हैं चीज़ों की, तो उस उम्र में मतलब कि इनका भी 10th बर्थडे आने भी वाला था, लेकिन वो उसको नहीं बना पाती हैं और अपने पिता के साथ, जिनका नाम रहता है यूरी, उनके साथ जो है यूनाइटेड स्टेट्स चली जाती है, जहाँ पर वह फ्लोरिडा में जाती हैं। अब ये जाते इसलिए हैं क्योंकि इनको जो है टेनिस पसंद रहता है और इसलिए वहाँ पर वो जो है ट्रेनिंग लेने जाती है। मतलब कि आप बोल सकते हो कि जो टेनिस है उसका प्रैक्टिस करने जाती है, वहाँ पर ट्रेनिंग लेने जाती हैं। इनकी जो माँ रहती हैं, जिनका नाम रहता है येलेना, ये उनके साथ नहीं जाती हैं। मतलब कि यह जो है अपनी माँ के बिना ही अपने पिता के साथ वहाँ पर जाती हैं और लगभग 2 साल तक जो है अपनी माँ से दूर रहती हैं। अब आप समझो कि जब एक बच्ची जो कि 9 साल की हो, वो अपनी माँ से जब दूर रहती है तो उसको कितना बुरा लगता हो, क्योंकि चाहे कोई भी बच्चा हो जो इतना छोटा होता है वो अपनी माँ से दूर रहता है तो उसे बहुत ही ज़्यादा दुख होता है। तो यही चीज़ यहाँ पर अपने बारे में ये बताती हैं कि इन्हें भी जो है बहुत ज़्यादा जो है दुख हुआ था। फिर जो इनकी माँ जब आने वाली होती हैं तब इनका जो वीज़ा रहता है, इनकी माँ का वीज़ा जो रहता है वह ठीक से बन नहीं पाता है और इस वजह से उनकी जो माँ है वो इनके पास नहीं आ पाती हैं।
तो इससे यह एक चीज़ सीख जाती हैं कि जब भी आपको कुछ मतलब बड़ा अचीव करना रहता है, तब आपको जो है उसकी कोई कीमत चुकानी पड़ती है। वही यहाँ पे ये कहती हैं कि इनको जो है टेनिस में एक्सीलेंस करना था, मतलब कि बहुत अच्छा जो है उपलब्धि प्राप्त करनी थी, इसलिए उनको जो है कीमत चुकानी पड़ रही थी उसकी। इसका यहाँ पे कहने का मतलब हुआ कि देखिए यह जो है अपनी माँ से दो साल से भी अधिक तक जो है उनसे दूर रही। तो यहाँ पे बताते हैं कि जब भी किसी व्यक्ति को कुछ बड़ा उपलब्धि प्राप्त करना रहता है, कुछ अच्छा करना रहता है, चाहे वो खेल से रिलेटेड हो या फिर कोई पढ़ाई से रिलेटेड, तो उसके लिए उसको कुछ ना कुछ जो है सेक्रीफाइस करना पड़ता है, मतलब किसी ना किसी चीज़ की कीमत चुकानी पड़ती है। तो यहाँ पे अब ये कहते हैं कि मैं बहुत अकेला महसूस करती थी, मैं अपनी माँ को जो है बुरी तरीके से मिस करती थी, मतलब कि उनकी बहुत याद आती थी क्योंकि अपनी माँ से यह दूर थी। और इनके जो पिता थे वो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करते थे, मतलब उनसे जितना हो सकता था वह उतना काम किया करते थे ताकि वह जो है इनका जो टेनिस का ट्रेनिंग है उसको जारी रख सकें। मतलब जो भी उसमें फ़ी लग रहा है, इसके साथ जो भी वहाँ पर खर्चे लग रहे हैं रहने के लिए या फिर किसी भी चीज़ के लिए, तो उन सबको पूरा कर सकें, इसलिए वह जो है इनसे नहीं मिल पाते थे। अब ये कहती है कि मैं बहुत ज़्यादा छोटी थी, इसलिए मैं आठ बजे ही सोने चली जाती थी। लेकिन जो बाकी वहाँ पे जो लोग थे, जो भी वहाँ पे ट्रेनिंग कर रहे थे, वो ग्यारह बजे रात तक आते थे और मुझे जो है ऑर्डर देने लग जाते थे उठा करके कि जाओ मेरे रूम को जो है संवार दो, मतलब सभी चीज़ को ऑर्डर में रख दो और जो है उसको साफ़ कर दो। ये कहती हैं कि मैं डिप्रेस नहीं हुआ करती थी, मतलब कि बहुत ऐसे बच्चे होंगे जो छोटे बच्चे होते हैं, जब उनसे इतना काम कराया जाएगा तो गुस्सा आ जाएंगे, तो बोलती थी कि मैं ऐसा नहीं मतलब करती थी, मैं अपने ऊपर जो है डिप्रेशन को हावी होने नहीं देती थी, बल्कि मैं शांति से डिटरमाइंड होकर के और मेंटली टफ होकर के वहाँ पर रहती थी। वो बोलते तो मैं काम भी कर दिया करती थी। ये कहती हैं कि मैंने सीख लिया था कि कैसे खुद की केयर की जाती है, इसलिए मैंने कभी भी जो है क्विट करने का नहीं सोचा, क्योंकि मैं जानती थी कि मैं जो कर रही हूँ उसको मैं चाहती हूँ, इसलिए मैं कर रही हूँ। मतलब उनको टेनिस जो है बहुत पसंद था और वो चाहती भी थी कि वह जो है टेनिस के फील्ड में बहुत अच्छा करे, इसलिए वह डिटरमाइंड होकर उस काम को करती रहती हैं। फिर वो बताती हैं कि जब आप एक ऐसे जगह से आते हो जहाँ पर आपके पास कुछ भी नहीं था और जब आपके पास कुछ भी नहीं रहता है, तो यह चीज़ जो आपको बहुत ज़्यादा भूखा और डिटरमाइंड बना देता है। मतलब जब आपके पास मान लो कोई आदमी रहता है जो बहुत गरीब था, उसके पास कुछ भी नहीं था, उसके पास कुछ भी नहीं रहता है, तो जो उसका गोल रहता है तो उसको चाहने की बहुत ज़्यादा इच्छा रखता है। इस वजह से वो डिटरमाइंड हो जाता है कि यार मेरे पास कुछ भी नहीं है, तो मैं इसलिए उस गोल को पाकर रहूँगा ताकि मेरे पास कुछ हो, मैं जो चाहता हूँ वो मुझे मिले। इसे कहती हैं कि मुझे जो है बहुत ज़्यादा बेइज्जती सहनी पड़ी थी, क्योंकि वहाँ पर जैसे आप देख सकते हो कि लोग इनसे काम करवा दिया करते थे कि नहीं मेरा जाकर रूम का साफ़ सफाई कर दो, लेकिन फिर भी वह जो है इस इंसल्ट को जो अपने ऊपर हावी होने नहीं देती और जो है अपने ड्रीम के लिए जो है एकदम दृढ़ निश्चय के साथ एकदम डिटरमाइंड होकर जो है अपना मतलब वर्क किया करती थी, अपना ट्रेनिंग किया करती थी।
और ये जो टफनेस है ये आज भी इनके अंदर है, मतलब आज भी ये जो है बहुत ज़्यादा डिटरमाइंड होकर के जो है अपने काम को करती हैं बहुत हार्डवर्क के साथ। और यही एक रीज़न था कि उन्हें जो है 2004 में विम्बलडन में लेडी सिंगल क्राउन मिला। लेडी सिंगल क्राउन का मतलब हुआ कि दोनों तरफ जो है सिंगल लेडीज़ होती हैं और वो खेलती हैं, उनमें जो जीतता है उनको मिलता है। और इस तरीके से जो है वह जो है बहुत तेज़ी से जो है वर्ल्ड नंबर वन स्पॉट पर आए, किसमें, तो वुमेंस टेनिस में। और उस साल की जो है वर्ल्ड की number one women's tennis player ये बनी थी। अब बताया जा रहा है कि जब भी इनके जर्नी के बारे में लोग जानते हैं तो ये समझते हैं कि साइबेरिया के फ्रोजन प्लेन से आई है, मतलब कि साइबेरिया के बर्फीले मैदानों से। वहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए यहाँ पे ये कहा जा रहा है। और उसके बाद ये जो है बहुत जल्दी जो है इतना ऊंचाई पर जो आ गए, मतलब कि वर्ल्ड के नंबर वन पर आ गई थी। और टेनिस फैंस जो है उनके दिलों में इन्होंने अपना एक जगह बना लिया था। इसके साथ ये जो यंगस्टर्स हो गए, जो टीन एजर्स हो गए, उनको यह शो करती हैं, बताती हैं कि सेंटीमेंट के लिए जगह नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप भावनाओं से बंधे रहेंगे तो आप जो है कुछ बड़ा अचीव नहीं कर पाएंगे। जैसे कि अगर ये अपने माँ के साथ रहती, ठीक है, माँ से दूर होना नहीं चाहती, तो आ-, ये हो सकता था कि आज इनके बारे में हम ना पढ़ रहे होते, ठीक है। तो इन्होंने बहुत सेक्रीफाइस किया है, अपने भावनाओं पर जो है बहुत नियंत्रण किया है। अब इनसे पूछा जाता है कि आपने जो सेक्रीफाइस किए हैं और जो आप चाहती थी, क्या आपको वो मिला है? आपने जो सेक्रीफाइस किया उससे आपको वो चीज़ मिला है? तो ये कहती हैं कि हाँ। और फिर ये बताती हैं कि ये जो है बहुत कॉम्पिटिटिव थी, मतलब कि ये जो पूरा वर्ल्ड है ये कंपटीशन से भरा हुआ है और ये भी बहुत कॉम्पिटिटिव थी, मतलब कि बहुत हार्डवर्क करती थी अपने काम को लेकर के, जो भी ये काम करती वो उसमें बहुत हार्डवर्क अपना लगा देती थी। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि मारिया शारापोवा थी वह अमेरिकन एसेंट में जो है बोलती थी। अब इसको समझाने के लिए देख लो, जैसे कि मैं बिहार से हूँ, अगर आप में से कोई व्यक्ति जो है मुंबई से होगा या फिर किसी और जगह से, तो हम जब बातें करेंगे ना तो हमारा जो है बातों में थोड़ा डिफरेंस आपको आएगा, उच्चारण हम लोग का थोड़ा अलग होगा, ठीक है। तो यही होता है एक तरीके से एसेंट, कि हम लोग जो बोल रहे हैं तो हमारा लय थोड़ा सा अलग होगा। तो इनका भी जो उच्चारण था वो कैसा था, अमेरिकन था। फिर भी इनसे जब पूछा जाता है तो ये बताती हैं कि मैं जो एक रशियन हूँ, क्योंकि ये रशिया से बिलोंग करती हैं, रशिया की नागरिक हैं, और सभी के डाउट ये सॉल्व करते हुए बोलती हैं कि मैं एक रशियन हूँ, और भले ही ये सच है कि यूएस जो है मेरे ज़िंदगी का सबसे बड़ा जो है पार्ट है, क्योंकि उन्होंने सबसे ज़्यादा वक्त अपनी ज़िंदगी कहाँ बिताया तो यूएस में, क्योंकि वो नौ साल के बाद ही यहाँ पर आ गई थी। और ये कहते हैं कि जब भी रशिया चाहेगा कि मैं उनकी तरफ से ओलंपिक्स खेलूँ तो मैं ज़रूर खेलूँगी। इसके बाद जैसे हर टीनेजर्स की कुछ ना कुछ हॉबीज़ होती है, इस तरह इनकी भी जो है कुछ हॉबीज़ थी, जैसे कि इनको फैशन पसंद था, सिंगिंग पसंद था और डांसिंग पसंद था। इसके साथ ये जो है आर्थर कैनन डॉयले जो है उनकी नॉवेल्स जो है पढ़ना पसंद करती थी। तो ये चीज़ आप याद कर सकते हैं, हो सकता है एमसीक्यू में पूछ दे। इसके बाद बताती हैं कि इनको जो है इवनिंग गाउन्स, जो कि एक ड्रेस है जो इस तरीके का दिखता है, ये पहनना भी पसंद था। इसके साथ जब ये खाती थी तो जैसे हमें भी होता है कुछ खाने पसंद होता है, ये कहती हैं कि पैनकेक, ठीक है, जिसपे चॉकलेट पूरा एकदम भरा पड़ा हो उस पर रखा हो, उसके साथ ऑरेंज ड्रिंक जो है इनको पीना पसंद था। तो ये थोड़ा सा अजीब लग रहा हो कि भाई पैनकेक के साथ चॉकलेट के साथ ऑरेंज ड्रिंक, बट हाँ इनको जो है ये चीज़ें पसंद ही करना।
अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि मारिया शारापोवा को पिजन होल्ड मीन्स कैटेगराइज नहीं किया जा सकता है। अब यहाँ पे कुछ लोग जैसे कह सकते हैं कि अरे यार वो तो खेल का मैदान था इसलिए वो इतना हार्ड वर्क करके चली गई, पढ़ाई में थोड़ा अलग होता है, या फिर कुछ लोग और तरीके से कह सकते हैं कि यार ये तो वीमेंस में जो है इसलिए कर पाएँ। तो देखो ये कहा जा रहा है कि इस तरह से किसी को हम लोग कैटेगराइज नहीं कर सकते और इनको भी हम लोग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इन्होंने जो चीज़ जो पाया था उसके पीछे इनका टैलेंट भी था, इनका इच्छा भी था कि सक्सेस को लेकर के, जिसके लिए बहुत कड़ी मेहनत करती थी और सेक्रीफाइस करने के लिए भी तैयार रहती थी। इसके वजह से ये जो है वुमेंस टेनिस में जो है वर्ल्ड के नंबर वन पर आई थी। तो यही बात है कि अगर कोई व्यक्ति जो है डिटर्मिनेशन रखता है, ठीक है, वो सेक्रीफाइस करता है उस चीज़ के लिए और मतलब पूरी लगन से वो काम को करता है हार्डवर्क के साथ, तो चाहे वो कोई भी फील्ड हो, ऐसा नहीं कि सिर्फ खेल का है, कोई भी फील्ड हो उसके अंदर वो सक्सेस ज़रूर कर जाएगा। और इवन अगर वो चाहता है उसमें टॉप होना तो वो टॉप भी हो जाएगा, बट अगर वो इन सभी चीज़ों को अपने अंदर रखता है जो कि होता है डिटर्मिनेशन, इसके साथ सेक्रीफाइस भी करनी पड़ती है। अब देखो हो सकता है कुछ लोग जो है इनसे ईर्ष्या करें कि यार ये तो बहुत पैसे कमा रही हैं। इसी पर जब ये बात इनसे पूछा जाता है तो ये बताती हैं कि ये जो टेनिस से जो भी पैसे कमा रहे हैं, मतलब जो भी मॉनेटरी गेम्स हो रहा है, इनको पैसे मिल रहे हैं, उस पर कहते हैं कि हाँ सही बात है कि पैसे जो है यहाँ मोटिवेशन है, मतलब इनसे हमें मोटिवेशन मिलता है। क्योंकि देखो अभी का ऐसा वक्त है कि ऐसा आप कोई नहीं कह सकता है कि यार पैसे तो मायने नहीं रखते हैं, ऐसा सभी को चाहिए रहता है, चाहे वो छोटा बड़ा हो कैसा भी हो। लेकिन होता क्या है ना कि अगर आप अपने हार्डवर्क के पीछे रहते हैं, जैसे कि ये बताती हैं कि टेनिस में जो है, टेनिस एक बिजनेस भी और एक स्पोर्ट्स भी है, और इनका जो क्या एम था तो इनको जो है टेनिस में नंबर वन बनना था। चलो पैसे की बात अलग है, पैसे तो आए ही इनके पास, लेकिन ये चाहती क्या थी, टेनिस में नंबर वन बनना। जैसे ये नंबर वन बनी, बहुत सारे लोग आए हों कि यार इसका एडवर्टाइजमेंट कर दीजिए, इसका कर दीजिए, ठीक है, इसी तरह बहुत ज़्यादा जो इनको उसके लिए पैसे मिले होंगे। तो ये था पूरा इस वीडियो के अंदर। अब देखो दोनों में मैंने आपको पार्ट्स बता दिए, इन दोनों में मैंने बहुत ज़्यादा ही कुछ वर्ड्स को जो है बोला होगा, लाइक डिटर्मिनेशन, हार्ड वर्क। तो ये आप समझ सकते हो कि जो इसका मोरल है वो ये है कि आपको जो है अपने काम को लेकर बहुत ज़्यादा डिटरमाइंड होना चाहिए और हार्ड वर्क करना चाहिए। इसके साथ सेक्रीफाइस तो आता ही है, वो इसी के साथ ऐड ऑन हो जाता है कि हाँ भाई सेक्रीफाइस तो करना ही पड़ेगा। जैसे कि उनको आप देख सकते हो वो भी जो है दिल्ली चली गई थी पहले पढ़ने के लिए, फिर उसके बाद जो है उनको माउंटेनियरिंग करना था उसके लिए वो चली गई, और यहाँ पर ये जो है अपनी माँ से दूर गई, फिर अपने पिता से भी नहीं मिल पाते थे क्योंकि वो भी बहुत हार्डवर्क करते थे। तो इसलिए कह सकते हो कि सेक्रीफाइस भी हर जगह होता है। तो ये था इस पूरे वीडियो के अंदर। तो आशा करूँगा आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आपको पूरा ये चैप्टर भी समझ में आ गया हो। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट चैप्टर के वीडियो में। तो जाने से पहले वैसे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अगर लाइक नहीं किया वीडियो तो लाइक कर देना और दोस्तों से शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलना।